लोगसभा चुनावों के लिए मदान में अब एक हफते से भी कम का वक्त बचा है लेकिन एक दल छोड़ कर दूसरे दल में जाने की होड नेताओं में अभी लगी है यूपी के गौतम बुद्ध नगर नॉइडा सीट से कॉंग्रेस के उम्मीदवार बीजेपी में शामिल हो गए है ये हैं रमेश तोमर रमेश तोमर को इस बार हो रहे लोगसभा चुनाव के लिए कॉंग्रेस ने अपना उम्मीदवार बनाया था तोमर ने नामांकन भी किया था लेकिन 10 अप्रेल की मदान से ठीक एक हफ़े पहले तोमर कॉंग्रेस का पाला छोड़ कर फिर बीजेपी में शामिल हो गए है यानि इन चुनावों में एवी एम पर उनका नाम तो कॉंग्रेस के उमीदवार के तौर पर होगा लेकिन वो खुद बीजेपी में होंगी रमेश तोमर पहले बीजेपी में ही थे और घाज़ियाबाद सीट से चुनाव लड़ते थी लेकिन इस बार टिकेट ना मिलने पर वो दो महीने पहले ही कॉंग्रेस में शामिल हुए थे मैं मैं पुराना बीजेपी का में मार सादस से हूं मैं चाहराब बीजेपी से ही गाज़वा से में मर पार्जमेट रहा था कुछ भावनाव मुआ कि मैंने पांच साल पहले बीजेपी को छोड़ दिया था लेकिन मुझे लगा आज देश के जरूएत मोदी जी है